अक्षरों से बने पैटर्न्स, Alphabet पैटर्न्स को पहचानना। बच्चों, आज हम सीखेंगे अक्षरों से बने पैटर्न्स को देखकर नियम पहचानना और अक्षरों से बने पैटर्न्स के नियम पहचान कर उसे आगे बढ़ाना। आओ आज संगीत की कक्षा में चलते हैं। यह है सरला मैडम, जो पिंकू, रिंकू, नीरज, दिया और चीनू को संगीत सिखाती हैं।
नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब?
मैडम जी मेरा गला थोड़ा खराब है।
कोई बात नहीं, यह मौसम के बदलाव के कारण है। थोड़ा गर्म पानी से गार्गल करना। अच्छा, चलो पहले आज की अटेंडेंस लेते हैं।
मैडम जी, नीरज का नाम मेरे से पहले क्यों? मैंने तो आपकी क्लास में सबसे पहले एडमिशन लिया था।
क्या आप में से कोई बता सकता है कि नीरज का नाम मैंने पिंकू से पहले क्यों लिखा?
मैं बताऊँ? क्योंकि नीरज पिंकू से बेहतर गाता है।
यह तो सही बात नहीं है। आप सभी अच्छा गाते हो। ध्यान से देखो।
आपने सारे नाम वर्ण या alphabets के क्रम से लिखे हैं, इसलिए पिंकू तुम्हारा नाम प से और नीरज का नाम न से शुरू होता है और अक्षरों में न प से पहले आता है, इसलिए नीरज का नाम पिंकू से पहले लिखा है।
बहुत खूब।
मैडम जी, हमारे स्कूल के मैडम ने भी रजिस्टर में इसी क्रम से नाम लिखे हैं।
ऐसे सभी के नाम को अक्षर या Alphabet के क्रम से लिखना एक प्रकार का पैटर्न है। हम इसे अक्षर या Alphabet से बना पैटर्न कह सकते हैं।
मैडम जी, अक्षर या Alphabet से बने पैटर्न के कोई और उदाहरण हो सकते हैं?
हाँ बिल्कुल, चलो देखते हैं। अच्छा, आप सबको सरगम के सात सुर तो पता है ना?
सारे ग म प ध नी।
यह सुर भी alphabets यानी अक्षरों से बने हैं। चलो आज सात सुरों से कुछ पैटर्न्स बनाते हैं। पैटर्न्स बनाने से पहले यह जानना जरूरी है कि पैटर्न्स बनाने के कोई ठोस नियम नहीं होते। आप कोई भी अपना नियम बनाकर पैटर्न्स बना सकते हो। यह हैं सरगम के सात सुर। चलो इसके कुछ पैटर्न्स देखते हैं। क्या तुम यह रिक्त स्थान भर सकते हो?
रे रे के बाद आएगा ग ग।
प प के बाद आएगा ध ध।
अरे वाह, यह तो आपने जल्दी से कर दिया। क्या इस पैटर्न में कोई नियम है?
हाँ, हम हर सुर को दो दो बार दोहराते हैं। चलो सब मिलकर एक साथ इसे गाते हैं।
बच्चों, आप भी एक साथ गा सकते हो।
चलो एक नया पैटर्न बनाते हैं।
क्या हम सरगम के तीन सुरों को एक साथ ले सकते हैं?
क्यों नहीं? अगर हम तीन सुर इस प्रकार से लें, सा, रे, ग, तो इसके बाद क्या आएगा?
हम्म रे ग म।
आगे मैं बोलूं?
ग म प।
एकदम सही।
म प ध।
वाह,
प ध नी।
बहुत अच्छे। तो इस पैटर्न का नियम क्या है?
हम हर बार पिछले तीन सुरों में से पहले सुर को छोड़कर सरगम के अगले तीन सुर ले रहे हैं।
शाबाश।
तो बच्चों, आज हमने सीखा अक्षरों से बने पैटर्न्स को देखकर नियम पहचानना और अक्षरों से बने पैटर्न्स के नियम पहचान कर उसे आगे बढ़ाना।